ये नमकीन के ऑर्डर मेरे पास दस दिन पहले से लगनी चालू हो जाती है और बहुत लोगों ने तो अभी से बुकिंग करवा लिया है। और नमकीन के ऑर्डर की तो लाइन ही लग जाती है। तो पहले से मैंने बोल रखा है कि दस दिन पहले, लेकिन ये लोगों ने बीस दिन पहले से मेरे पास ऑर्डर लिखवाने लगे हैं। तो मैं टोटल चीज़ बस इसमें डाल के मसाले को एक पाउडर बना लूँगी और कौन चीज़ कितना है मैं आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, क्योंकि ये सीलिंग वाली मेरी नमकीन है तो मैं आपको यहाँ बताऊँगी तो आप भी गड़बड़ा जाएँगे। तो मैं इस ड्राई मसाले को पाउडर बना के बगल में रख लूँगी। कुछ नहीं करना, इसे ड्राई पाउडर बनाना है, कुछ भी नहीं डालना है इसमें। तो मैं इसे बगल में रख देती। इसके बाद एक एक चीज़ें करके हम तलेंगे। जहाँ मैंने मूंगफली ले लिया, मैंने यहाँ ले लिया चना दाल, जो भुना हुआ चना दाल होता है। और ये है मक्के के चूड़े, मैंने लिया किशमिश, काजू, बादाम, नारियल स्लाइस, कड़ी पत्ता, हरी मिर्ची दो मैंने लिया है और यहाँ मैंने राई लिया है और मसाले मैंने पीस के रख लिए बगल में। इसके बाद मैंने लिया है पोहा। पोहा जो सबसे पतली बाती पतली वाली आती है, थीन पोहा, वो मैंने पोहा लिया है। मैं बोल दी, मैं पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप जाके वहाँ से देख लेना। हम क्या करेंगे, अब थोड़ा थोड़ा करके एक एक चीज़ को तलेंगे यहाँ पे। पहले मैंने मूंगफली डाल दिया, फिर सारा चीज़ ऐसे ऐसे करके तल लेंगे। और ये नमकीन की ज़्यादा मेरे पास ऑर्डर रहती है। ये नमकीन बहुत टेस्टी लगती है, बहुत टेस्टी। तो मैंने दो दिन पहले ही आपको बता दिया था कि मैं नमकीन की वीडियो डालूँगी, फिर उसके बाद मिठाई की वीडियो डालूँगी। आपको जो सीखना है ना, आप एक बार बनाइए और ट्राई करिए और खा के देखिए कि कैसा है। उसके बाद एक दो लोगों को खिलाइए, फिर आपको अपने आप ऑर्डर मिलेगा। तो इस दिवाली आप घर बैठे ऑर्डर लीजिए नमकीन का और मिठाई का का। तो देखिए इसे मूंगफली करके मैं तल के निकाल दूंगी, पर याद रहे मूंगफली को ज़्यादा जलाना नहीं है और कच्चा भी नहीं रहना चाहिए। गैस की फ्लेम हमेशा तलते समय मीडियम टू हाई रहेगा। बड़ी वाली गैस की बर्नर मेरी है, मीडियम टू हाई है। चना दाल को भी मैं ऐसे तल लूँगी, पर चना दाल जले ना, इसकी भी याद रखें। चना दाल वही है जो मार्केट में एक भुना चना दाल मिलता है, वो भुना चना दाल है मेरे पास। टोटल मेजरमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखूंगी, आप वहाँ से देख लेना। सारी पहले सामग्री को रख लेना, उसके बाद बनाने चालू करना। ये नमकीन एक महीना आराम से एयरटाइट डब्बे में रहेगा और सेलिंग करिए, आपकी देखिए लाइन लग जाएगी। पहले बनाइए, घर वालों को खिलाइए, फिर देखिए कैसी इसकी टेस्ट है। ऐसे करके बादाम काजू डाल दूंगी, फिर इसके बाद किशमिश तल लूँगी, फिर नारियल स्लाइस तल लूँगी। तो जैसे दिवाली आता है ना, तो मेरी फिक्स रहती है कि मैं दस दिन तक केक की ऑर्डर नहीं लेती हूँ, दस दिन के लिए रोक देती हूँ, केवल दिवाली के ऑर्डर लेती हूँ। मिठाई और नमकीन दो चीज़ों की ज़्यादा ऑर्डर लेती हूँ। रेसिपी ज़्यादा नहीं रहता है, तीन से चार नमकीन मेरी रहती है और तीन से चार मेरी मिठाई रहती है, ऐसी बस ऑर्डरें रहती है। और पहली मेरी बुकिंग हो जाती है, पहली मेरी एडवांस पेमेंट भी हो जाती है, क्योंकि मेरी रेसिपी होती ऐसी है। ऐसे करके मैं टोटल तल लेती हूँ, फिर इसके बाद नारियल स्लाइस को भी मैं तल लूँगी। तो अब तक आपने घर वालों के लिए बनाया, घर वालों के साथ साथ में क्यों ना आप इसकी बिजनेस भी चालू कर देती, सबसे बेस्ट रहेगी। तो देखिए मैं इसे तल लूँगी। तो मेरे पास दूसरी चम्मच थी बड़ी वाली, पर इसकी बनाते बनाते डंडी निकल गई, तो मैं फ़िलहाल इसी से निकाल रही हूँ, क्योंकि इससे अच्छा आसानी से तेल निकल जाती है।
उन सब चम्मचों से छनौटे से तेल नहीं निकलती तो इससे तेल निकालने के लिए सबसे बेस्ट होता है। मुझे बस आपको तल के दिखाना था कम क्वांटिटी और वज़न करके पैकिंग करके सब मैं आपको दिखाऊँगी, देख लेना आप लास्ट में। नारियल ज़्यादा जलाना नहीं है, याद रखें, नारियल तलते समय हो सके तो गैस की फ्लेम लो रखें। इसके बाद मैं डाल दूँगी यहाँ पे ग्रीन चिली, इसे भी तल लूँगी, किशमिश डाल दूँगी, इसे भी तल लूँगी, टोटल चीज़ों को मैं तल लूँगी। किशमिश जैसे फूल जाए तुरंत छान के निकाल दीजिए, बस फूले, जलाना नहीं, जैसे फूल के ऊपर आ जाए तुरंत निकाल दीजिए। तो इस दिवाली में आप अभी से ही प्रैक्टिस करने चालू कर दीजिए और घर बैठे बनाइए, तब देखिए आपकी कितनी अच्छी बनेगी ये नमकीन और ऑर्डरों की लाइन लग जाएगी। इसके बाद हम ना कॉर्न चूड़े, मक्के के जो चूड़ा बोला जाता है ना, वो नमकीन के लिए अलग आता है। एक कॉर्नफ्लेक्स अलग होता है, एक मक्के की चूड़े अलग होती है, तो ये अलग है। हो सकेगा तो मैं कप में भी लिखूंगी, हो सकेगा अगर आपको समझ में नहीं आए तो कमेंट करना, तो मैं आपको ग्राम में भी लिख के दे दूँगी। तो ऐसे इसे भी मैं तल लूँगी। और मैं पेपर पर निकालना पसंद करती हूँ कि पेपर पे क्या होता है ना, एक्स्ट्रा सारा तेल निकल लेता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा तलना है बनाना तो तेल ज़्यादा ले लीजिए, मुझे कम तलना था तो मैंने तेल यहाँ कम लिया था। लेकिन जब मेरी ऑर्डर ही शुरू हो जाती है तब मैं क्या कर देती हूँ ना कि बहुत बड़ी बड़ी कढ़ाई में तेल भर लेती हूँ और एक दिन में एक नमकीन बना के पूरी पैक करके रख देती हूँ। जैसे जिसकी ऑर्डर आते वैसे पैकिंग कर देती हूँ। पर मैं दिवाली से दस दिन पहले ऑर्डर लेती हूँ। इसके बाद देखिए ये क्या मैं कड़ी पत्ता भी तल दी, क्योंकि दस दिन पहले ऑर्डर लेती हूँ, पाँच दिन पहले मैं सबके ऑर्डर दे के छुट्टी ले लेती हूँ। मिठाई बस रहती है दो दिन पहले की ऑर्डर, बाकी नमकीन मैं पहले सबको दे देती हूँ। तो ऐसे मैं कड़ी पत्तों भी तल लूँगी। तो कड़ी पत्ता तलने के बाद इसे भी निकाल लूँगी। तो देखिए टोटल मैं तल के रख ली। अब मैं क्या करूँगी, एक और बर्तन लूँगी और जो तेल मेरा गरम था जिसमें हम लोग तले थे वो उसी में से दो चम्मच हम तेल निकालेंगे। इसके बाद यहाँ वन चम्मच यहाँ राई डाल देंगे। इसके बाद वो हाफ टी स्पून मैं यहाँ हल्दी डाल दूँगी और यहाँ डालने के बाद जैसे हल्दी डालेंगे तुरंत पोहा डालेंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो सबसे बेस्ट तरीका है ना कि आप सूखा है ऐसे ही ड्राई पोहे को भून लीजिए। इसके बाद पूरे नमकीन मिक्स कर लीजिए। इसके ऊपर राई और तेल और हल्दी का तड़का लगाइए, अभी अच्छी कलर आती है। तो ये सबसे बेस्ट होता है, लेकिन इसमें कलर आ जाती है तो ऐसे आपको कलर करना है, बहुत ज़्यादा पीला भी नहीं करना, पर ऐसे ही करना है। और ज़्यादा नहीं, पतली वाली पोहा है, दो से तीन मिनट में अच्छी सी भून जाती है। आप इसे ना हाथ पे लेके देखिए कि क्रिस्पी बना है कि नहीं बना है। तो मैं ऐसे चेक करूँगी फिर मैं देखूँगी। ऐसे ही पोहे को आपको रोस्ट कर लेना है, इसे तलना नहीं है, रोस्ट कर लेना है। इसके बाद एक मैं दिखाऊंगी आपको मुरमुरे का भी नमकीन, वो बहुत टेस्टी लगते हैं मुरमुरे की नमकीन। तो देखिए मेरी क्रिस्पी होने पाई थी, एक बार मैंने चेक किया तभी नहीं हुआ था, दोबारा मैंने चेक किया तो मेरा हो गया था। तो इसके बाद मैं क्या करूँगी, इसे रख दूँगी, इसी में मैं मिक्स कर दूँगी जितना हम चीज़ें ने तले हैं, जितना जैसे मैंने काजू बादाम मूंगफली कड़ी पत्ता मिर्ची सबको मैंने तला था। दो मैंने मिर्ची लिया था जिसे मैंने कट कर लिया था, उसे भी मैंने तल लिया था। इसके बाद मैं क्या करूँगी, इसी में मैं मिक्स कर दूँगी। यहाँ गैस बंद कर दूँगी क्योंकि रहेगा यहाँ तेज़ रहेगा ना तो जल जाएगा गैस। तो यहाँ मैं बंद कर दूँगी, अच्छे से मिक्स कर लिए यहाँ पे मैं।
इसके बाद मैं यहाँ गैस से उतार लूँगी। उतारने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और यहाँ जो मैंने मसाले पीस के ड्राई रखी थी पहले से, वो मैं डाल दूँगी। पर मैं क्या करूँगी, इस बर्तन में से निकाल के दूसरे बर्तन में डाल दूँगी, क्योंकि हाथ से मिक्स करेंगे और कढ़ाई बहुत गर्म है। हाँ तो मैंने पहले मसाला डाल दिया है, लेकिन मैं इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर दूँगी, नहीं तो हाथ बहुत जल्दी जल्दी, अभी तो मैंने चम्मच से मिक्स कर लिया, फिर बाद में आपको हाथ से मिक्स करना पड़ेगा। अगर आपको ज़्यादा बनाना है ना, हाथ में पन्नी लगा लीजिए, नहीं तो हाथ वाली ग्लव्स लगा लीजिए, जो कुकिंग ग्लव्स आती है। इसके बाद देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और ये हो गई हमारी फटाफट नमकीन, थिन चूड़े नमकीन। बहुत यमी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है, यानी पतले चूड़े की पोहे है ये, बहुत टेस्टी लगती है। एक बार आप बनाइए और कमेंट करिएगा कि ये वाली मेरी नमकीन कैसी लगी। तो मैं इसे छोड़ दूँगी यहीं पर ठंडा होने के लिए, जब ये पूरा ठंडा हो जाएगा तो मैं पैक करूँगी। तो चलिए ठंडा हो गया है, मैं पैकिंग करने के लिए लाई हूँ। तो मेरे पास ऐसी पन्नी रहती है जो कि मैं आज आपको दिखा रही हूँ। तो मेरे पास ऐसी पन्नी रहती, मैं इसमें पैक करूँगी। तो ये 500 ग्राम की पन्नी है, मैं टोटली वज़न करके आपको दिखा रही हूँ। आपको जितना बनाना है डबल करिए, तीन गुना करिए, चार गुना करिए। तो यहाँ टोटल लगभग 400 ग्राम आया था। बिजनेस कैसे शुरू करना, क्या करना घर बैठे आपको, तो मैंने दो दिन पहले डाला है बिजनेस घर बैठे बिजनेस कैसे करो, वो वीडियो आप ज़रूर देख लेना। तो यहाँ मेरे पास ना है पैकिंग मशीन, तो इसे मैं अच्छे से चिपका देती हूँ। अगर आपके पास ये नहीं रहेगा अभी फ़िलहाल तो आप ना मोमबत्ती जला के उसे चिपका लीजिए। तो ये हो गई, मैं ऐसे पैक कर लेती हूँ। इसके बाद मैं लोगो लगा देती हूँ। तो मेरे को यहाँ सब लोग श्याम बेकरी के नाम से ही जानते हैं, तो मैं श्याम बेकरी का ही लोगो लगाती हूँ। जैसे मैं लोगो लगा दिया, आपको लगाने की ज़रूरत नहीं, अगर पहली बार चालू कर रहे हैं तो जैसे जैसे आगे बढ़ जाए बाद में आप लोगो लगा लेना। तो ये हो गई फाइनली हमारी सेलिंग वाली नमकीन बन के रेडी। तो कमेंट करके बताइएगा कि दूसरी नमकीन और कौन सी सीखनी है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं नमकीन या मिठाई लाऊंगी, आप ज़रूर देख लेना, फिर कमेंट करके बताना आप।